हेलो एवरीवन, आज के इस सेशन में हम class 8 science के चैप्टर reproduction in animals का एक और नया टॉपिक डिस्कस करेंगे and that is metamorphosis. Previous session में हमने बात करी थी ओवीपेरस एंड विविपेरस Animals की, और आज के इस सेशन में हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि एग्जैक्टली ये metamorphosis की प्रोसेस क्या है और कहाँ-कहाँ ये पाई जाती है। सो I hope आज के सेशन का टारगेट सभी बच्चों का है एकदम क्लियर। तो एक काम करते हैं, जल्दी से आज के इस सेशन को हम स्टार्ट कर लेते हैं। So this is Vibhuti Khare, welcome to Magnet Brains, जहां पे आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। यानी कि Magnet Brains में आपको दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद किसी भी तरह का पेमेंट करने की या पैकेज परचेज करने की रिक्वायरमेंट बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि Magnet Brains आप सब तक पहुंचा रहा है क्वालिटी एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इसी अच्छी बात से हम स्टार्ट कर लेते हैं आज का हमारा ये सेशन, जहां पे हम बात करेंगे metamorphosis की। अब देखो, प्रीवियस सेशन में जब हमने विविपेरस एंड ओवीपेरस Animals की बात करी थी तो वहाँ पे हमने ये सीखा था कि हमारे पास कुछ Animals ऐसे होते हैं जो कि एग्स ले करते हैं, यानी कि अंडे देते हैं, और उन्हीं अंडों में से उन Animals के यंग वंस बाहर निकल करके आते हैं। बेसिकली उन अंडों में हैचिंग की प्रोसेस होती है। So a number of animals such as birds, frogs, insects, etc. are hatched from eggs. जैसे कि मैंने आपको बताया था कि हमारी जितनी भी बर्ड्स हैं, जो भी हमारी चिड़िया होती हैं, वो सब क्या करती हैं, अंडे देती हैं। उन अंडों की क्या होती है, हैचिंग होती है, और नई-नई चिड़िया उन अंडों से निकल करके आती हैं। फ्रॉग्स की अगर हम बात करेंगे, मेंढकों की, तो मेंढक भी क्या करते हैं, अंडे देते हैं। अगर हम बात करेंगे इंसेक्ट्स की, तो इंसेक्ट्स भी अंडे देते हैं। ना सिर्फ बर्ड्स, फ्रॉग्स एंड इंसेक्ट्स, बल्कि हमारे जो रेप्टाइल्स हैं, जैसे कि सांप हो गया है ना, कछुए हो गए और छिपकली वगैरह हो गए, ये लोग भी क्या करते हैं, अंडे देते हैं। For example, chicks are hatched from the eggs of hens. अगर मैं बात करूँ चिक्स की, चिक्स मतलब कि चूजे। चूजे कहाँ से निकल करके आते हैं, मुर्गी के अंडों से। Similarly, the frogs and the silk moths are also hatched from their eggs. तो फ्रॉग्स तो हम सबको पता है कि भाई फ्रॉग्स मतलब क्या, मेंढक। लेकिन ये सिल्क मॉथ क्या है? सिल्क मॉथ हम बोलते हैं बेसिकली एक इंसेक्ट ही होता है और बटरफ्लाई जैसा दिखता है। और इस सिल्क मॉथ की खास बात क्या होती है कि भाई ये हमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ प्रोवाइड करता है और जिसे हम बोलते हैं क्या, सिल्क। ठीक है, याद होगा आपको प्रीवियस चैप्टर में, class 8 science के प्रीवियस चैप्टर में सिंथेटिक फाइबर्स एंड प्लास्टिक्स में हमने सिल्क मॉथ के ऊपर, मतलब सिल्क के ऊपर तो बात करी थी ही, वहां पे मैंने आपको बताया था कि सिल्क क्या है, एक नेचुरल फाइबर है। नेचुरल फाइबर मतलब कि वो वाले फाइबर जो कि प्लांट्स और एनिमल से डिराइव होते हैं। तो जो सिल्क फाइबर्स हैं वो कहाँ से निकलते हैं, यही सिल्क मॉथ से निकलते हैं। ये क्या है, एक इंसेक्ट है बटरफ्लाई जैसा। तो देखा जाए तो हमारे जो फ्रॉग्स और सिल्क मॉथ हैं ये भी क्या करते हैं, अपने मतलब उनके जो अंडे होते हैं उन्हीं अंडों से निकल करके ये आते हैं।
So now when a chick comes out of the egg of a hen, its overall appearance is almost the same as that of an adult hen, except that it is much smaller than the hen. सीधी सी बात है, देखो अभी मुर्गी को तो आप छोड़ ही दो, अगर हम अपनी बात करें, ह्यूमन बींग्स की बात करें, तो जब आप एक न्यूबॉर्न बेबी को देखते हो तो न्यूबॉर्न बेबी को देख करके आपको समझ में आता है कि ये किसका बच्चा है, है ना, ये एक इंसान का बच्चा है। सिमिलरली जब हम एक पपी को देखते हैं, यानी कि डॉग के बेबी को देखते हैं, उसके यंग वन को देखते हैं, तो उसको देख के हमें समझ में आता है कि भाई ये किसका बच्चा है, ये एक डॉग का बेबी है, ये एक पपी है, है ना। अगर हम एक किटन को देखेंगे, यानी कि बिल्ली के बच्चे को देखेंगे, तो उसको देख के समझ में आएगा कि हाँ ये किसका बच्चा है, ये एक बिल्ली का बच्चा है। सिमिलरली मुर्गी के जो अंडे होते हैं, उन अंडों की जब हैचिंग होती है, उनसे जब चिक्स निकल करके आते हैं, तो उन चिक्स को देख करके समझ में आता है कि ये किसके बच्चे हैं, ये मुर्गी के बच्चे हैं। क्यों? क्योंकि हम बोलते हैं कि उनकी जो ओवरऑल अपीयरेंस जो होती है, ओवरऑल अपीयरेंस वो हम बोलते हैं कि एक एडल्ट हैन या कॉक मुर्गा, ठीक है ना, उससे मिलती जुलती है। डिफरेंस क्या होता है? डिफरेंस ये होता है कि जो चिक है, यानी कि जो चूजे हैं, वो साइज में छोटे होते हैं, इतने इतने से होते हैं, और जो एडल्ट हैन है या जो कॉक है वो तो साइज में बहुत बड़ा होता है। तो साइज का फ़र्क होता है, जो चिक्स हैं, जो चूजे हैं वो छोटे होते हैं और जो एडल्ट हैन है वो बड़ी होती है, सीधी सी बात है। लेकिन हाँ, देख के आपको समझ में आ जाएगा कि ये किसका बच्चा है, ये मुर्गी का बच्चा है। So when a small chick grows and develops to become an adult hen या cock, then there is not much change in its body appearance. और जब एक चूजा एक एडल्ट हेन में या कॉक में ट्रांसफॉर्म होता है, ग्रोथ और डेवलपमेंट होती है उसकी बॉडी में, तो एज सच बहुत ज़्यादा you know drastic changes नहीं आपको देखने को मिलेंगे, क्योंकि वो ऑलरेडी एक एडल्ट हेन या एक एडल्ट कॉक के फीचर्स उसके पास हैं, चूजे के पास, ठीक है। अब क्या होगा, समय के साथ साथ वो ग्रो करेगा, डेवलप करेगा, हाइट वगैरह बढ़ जाएगी, बॉडी साइज वगैरह बढ़ जाएगा, लेकिन फीचर्स में हम बोलते हैं कि ऐसा चेंज नहीं होगा। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी उसके पास एक एडल्ट हैन या एडल्ट कॉक के फीचर्स हैं, ठीक है। वो देखने से समझ में आता है चूजे को कि हाँ ये किसका बच्चा हो सकता है, कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पे बोला गया है कि बहुत ज़्यादा चेंज नहीं होता है उसके बॉडी अपीयरेंस में। चलो, that is the young one of hen या chick hatched from the egg and the adult hen look alike. यानी कि मुर्गी के अंडे से जो चिक निकला है, जो यंग वन निकला है, वो किसका लुक अलाइक होता है, एक एडल्ट हेन का लुक अलाइक होता है, दोनों एक जैसे दिखाई देते हैं। But there is not so in the case, but this is not so in the case of animals such as frogs and silk moths. लेकिन ऐसा जो केस है ना, ये हमारे फ्रॉग्स और सिल्क मॉथ के साथ नहीं होता है। क्यों नहीं होता, चलो देखते हैं। The embryos present in the eggs of some amphibians like frogs and insects like silk moths first grow into larvae.
हमने सीखा था कि हमारे जो ओविपेरस Animals होते हैं, ठीक है, ओविपेरस Animals जो अंडे देते हैं वो अंडे क्या होते हैं, बेसिकली फर्टिलाइज्ड एग होते हैं, यानी कि वो बेसिकली आप बोल सकते हो कि जाइगोट होता है, है ना। उनके ऊपर एक हम बोलते हैं कि कैल्शियम की कवरिंग होती है जिसको कि हम शेल बोलते हैं। तो सीधी सी बात है, हमारे जो ओविपेरस Animals होते हैं जो अंडे वो देते हैं वो अंडे कैसे होते हैं, वो फर्टिलाइज्ड एग होते हैं। फिर इसके बाद में उनमें जो है ना एम्ब्रियो डेवलप होता है, एम्ब्रियो जो है ग्रो करेगा, डेवलप करेगा, तो अपनी ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए जो भी उसको न्यूट्रिशन चाहिए वो उसको कहाँ से मिलता है, तो अंडों के अंदर जो योक प्रेजेंट होता है उसी योक से जो डेवलपिंग एम्ब्रियोज हैं वो अपना न्यूट्रिशन डिराइव करते हैं। और अल्टीमेटली ये जो एम्ब्रियोज हैं वो एक यंग वन में डेवलप हो जाते हैं। और जब ये यंग वन बाहर निकलने के you know capable होता है कि बाहर की, अ, सर, एक्सटर्नल जो सराउंडिंग है उसमें सर्वाइव कर सकता है, तो फिर ये यंग वन जो है अंडे को तोड़ करके, उसके शेल को तोड़ करके बाहर निकल करके आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि जो एम्ब्रियोज होते हैं जो कि एग्स में प्रेजेंट होंगे, कुछ एम्फीबियंस के जैसे कि फ्रॉग्स और insects like silk moth first grow into larvae. तो इनके जो अंडों में एम्ब्रियोज होते हैं सबसे पहले ये किस में कन्वर्ट होंगे, लार्वे में कन्वर्ट होंगे। लार्वा क्या है, एक इमेच्योर फॉर्म होता है एनिमल का, लाइक फ्रॉग और silk moth, formed by the hatching of its eggs. तो कहने को तो हम बोलते हैं कि अंडे टूट चुके हैं, उनकी हैचिंग हो चुकी है। अगर हम बात करेंगे सपोज फ्रॉग की, तो फ्रॉग के जो अंडे होते हैं वो उनकी हैचिंग हो जाती है, वो टूट के, अ, टूट जाते हैं, ठीक है। लेकिन टूटने के बाद हम बोलते हैं कि एक, अ, यंग वन निकल करके नहीं आता, यानी कि मेंढक का बच्चा निकल करके नहीं आएगा। जैसे मुर्गी का अंडा जब हैच होता है तो उससे मुर्गी का बच्चा निकल के आता है, चूजा निकल के आता है। लेकिन अगर हम बात करेंगे फ्रॉग्स की, तो फ्रॉग्स के जो अंडों की हैचिंग होती है ना, उन अंडों की हैचिंग के बाद फ्रॉग का बच्चा निकल करके नहीं आता है। क्या निकल करके आता है, तो लार्वा निकल करके आता है। फिर इसके बाद में यही लार्वा, ये लार्वा है क्या, एक इमेच्योर फॉर्म है किसका, एनिमल का। अभी हम बात कर रहे हैं फ्रॉग की, तो जो लार्वा है वो क्या होगा, एक इमेच्योर फॉर्म होगा मेंढक का, फ्रॉग का। फिर इसके बाद में ये जो लार्वा होगा ये फिर धीरे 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 हम बोलते हैं कि एडल्ट फ्रॉग में कन्वर्ट होगा या ट्रांसफॉर्म होगा। तो यहाँ पे आपको फ्रॉग्स में और सिल्क मॉथ में एक ट्रांजिशन स्टेट देखने को मिलती है कि अंडा था, उसके अंदर डेवलपिंग एम्ब्रियो था, एम्ब्रियो डेवलप हो रहा था, लेकिन ये जो एम्ब्रियो है ये डायरेक्टली यंग वन में डेवलप नहीं हुआ। ये बीच की एक स्टेज है जिसको हम बोलते हैं लार्वा। ये उस लार्वल स्टेज तक आया, ये लार्वा अंडों के बाहर आता है और फिर इसके बाद में ये लार्वा हम बोलते हैं कि एक एडल्ट एनिमल में, फ्रॉग में या सिल्क मॉथ में जो है कन्वर्ट होता है, ट्रांसफॉर्म होता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट पॉइंट क्या है, the larva of an animal is very different in appearance from that of the adult animal. अब सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि आखिर हम ये लार्वल स्टेज पढ़ ही क्यों रहे हैं, है ना, ये हम ट्रांजिशन स्टेट बीच की पढ़ ही क्यों रहे हैं, पढ़ इसलिए रहे हैं क्योंकि ये जो लार्वा निकल करके आता है ना, ये जो, अ, अपना जो ओरिजिनल एनिमल है ना उससे काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट होता है अपीयरेंस में। जैसे कि मैंने आपको अभी अभी बताया कि इंसान का जो बच्चा होगा वो इंसान जैसा दिखाई देता है, न्यूबॉर्न बेबी पता चलता है देखने पर कि ये किसका बच्चा है, इंसान का बच्चा है, है ना। किटन या पपीज़, उनको भी देख करके हमें समझ में आता है कि ये डॉग के बेबीज़ हैं और ये कैट के बेबीज़ हैं। सिमिलरली uh, जब हम बात करते हैं किसकी, हैन की, तो चूज़ों को देख करके समझ में आता है कि ये मुर्गी के बच्चे हैं। लेकिन जब हम बात करते हैं किसकी, टेडपोल की, मैंने कि लार्वे की, है ना, लार्वा की, तो ये जो लार्वा होते हैं ना, ये अपने एनिमल से काफ़ी ज़्यादा, मतलब जो ओरिजिनल एनिमल्स हैं उनसे काफ़ी ज़्यादा अलग होते हैं अपीयरेंस में। The larva of silk moth is called caterpillar. और सिल्क मॉथ का जो लार्वा है उसको हम क्या बोलते हैं, कैटरपिलर बोलते हैं। सिमिलरली फ्रॉग का जो लार्वा है उसको हम क्या बोलते हैं, टेडपोल बोलते हैं। टेडपोल हमने इसी सेशन में अपने प्रीवियस, मतलब इसी चैप्टर में हमने अपने प्रीवियस सेशन में इसके ऊपर बात करी है, तो वहाँ पे मैंने आपको बताया था कि टेडपोल के ऊपर हम एकदम डिटेल में जाकर के बात करेंगे। तो कहाँ बात करेंगे, इसी सेशन में बात करेंगे। The larva change into adults later on, और यही जो लार्वे होते हैं ये फिर एडल्ट्स में चेंज हो जाते हैं बाद में। The process of transformation from an immature form of an animal like larva to its adult form in two or more distinct stages is called metamorphosis. तो यहाँ पे अब आपको एक प्रॉपर डेफिनेशन दी गई है किसकी, metamorphosis की, कि ये एक प्रोसेस होता है किसका, ट्रांसफॉर्मेशन का, जिसमें कि जो लार्वा है वो अपने एडल्ट फॉर्म में चेंज हो जाता है इन टू और मोर डिस्टिंक्ट स्टेजेस। और इस पूरे ट्रांसफॉर्मेशन की प्रोसेस को ही हम क्या बोलते हैं, metamorphosis बोलते हैं। सीधी सी बात है, मैंने आपको बताया ना कि एक बीच की ट्रांजिशन स्टेट आती है किसमें, फ्रॉग्स में और सिल्क मॉथ में, जहाँ पे उनके अंडों से, अंडों के अंदर जो डेवलपिंग एम्ब्रियोज होते हैं वो डेवलपिंग एम्ब्रियोज डायरेक्टली उनके यंग वंस में ग्रो नहीं करते हैं, डेवलप नहीं होते हैं। सबसे पहले वो आते हैं कहाँ, अपने अपने रिस्पेक्टिव लार्वल स्टेज में, लार्वा बनता है और फिर इसके बाद में ये लार्वा जाता है कहाँ, यंग वंस में डेवलप होने के लिए। तो ये जो बीच की प्रोसेस आई है इसी को हम क्या बोलते हैं, बेसिकली metamorphosis की प्रोसेस बोलते हैं। यानी कि जो लार्वल स्टेज है वो किस तरीके से जो लार्वा है वो एक एडल्ट एनिमल में ट्रांसफॉर्म होता है, उसे हम कहते हैं metamorphosis. ठीक है, चलो नेक्स्ट पॉइंट क्या है हमारे पास कि metamorphosis occurs in amphibians like frogs and insects like silk moth, butterfly, housefly and mosquito etcetera. आपने कई बार सुना होगा कि बारिश के मौसम में अपने घर के आसपास जो है ना पानी इकट्ठा नहीं रखना चाहिए। क्यों नहीं रखना चाहिए? क्योंकि हमारे जो मस्किटोज होते हैं ना वो अपने जो अंडे हैं वो स्टेगनेंट वाटर यानी कि ठहरे हुए पानी में ही अपने अंडे देते हैं। अंडे देने के बाद में क्या होगा कि अंडे, अंडों की हैचिंग होगी। बेसिकली उन अंडों के अंदर होगा क्या, डेवलपिंग एम्ब्रियो। ये डेवलपिंग एम्ब्रियो हम बोलते हैं कि जब लार्वा में डेवलप हो जाता है इसके बाद में ये अंडे टूटते हैं, उनकी हैचिंग होती है, और हैचिंग होने के बाद में ये जो लार्वे हैं ये उसी पानी में जाकर के रहने लगते हैं और पानी में ही उनको रहना पसंद है और पानी में रहते हुए वो एडल्ट मस्किटोज में ट्रांसफॉर्म हो जाते हैं। ठीक है, तो ऐसा अक्सर बोला जाता है कि बारिश के मौसम में अपने घर के आसपास रुका हुआ पानी जो है ना, मतलब पानी को कलेक्ट नहीं करना चाहिए। जैसे कि क्योंकि बारिश के मौसम के पहले हम बोलते हैं कि गर्मियों का मौसम चलता है तो लोगों के घर में कूलर वगैरह निकले रहते हैं ना, तो कूलर का पानी भी हम बोलते हैं कि रेगुलर बेसिस पे जैसे ही बारिश का मौसम आता है तो कूलर के पानी को हटा देना चाहिए, कूलर को खाली कर देना चाहिए। क्यों? क्योंकि उसका जो ठहरा हुआ पानी होगा, स्टेगनेंट वाटर जो होगा, वहाँ पे मच्छर अपने अंडे दे देंगे, उन अंडों से लार्वे निकल करके आ जाएंगे, वो वहीं पानी में ग्रो करेंगे और पानी में ग्रो करते करते वो अडल्ट मस्किटोज में डेवलप हो जाएंगे, ट्रांसफॉर्म हो जाएंगे। तो होगा क्या कि मस्किटोज़ का नंबर अप, आपके घर के आसपास बढ़ जाएगा और मस्किटोज़ तो हम सबको पता है कि कितने ज़्यादा you know diseases के कैरियर्स होते हैं। मस्किटो हम बोलते हैं कि मलेरिया वो फैलाएं मस्किटोज़, है ना, डेंगू वो फैलाएं। तो इससे अच्छा है कि you know ये बीमारियां फैलें, डेंगू मलेरिया टाइप की बीमारियां फैलें, इससे अच्छा है कि हम अपने घर के आसपास आ, पानी को इकट्ठा होने ही ना दें। सीधी सी बात है, पानी इकट्ठा नहीं होगा तो फिर जो मस्किटोज हैं वो अपने अंडे नहीं दे पाएंगे और अं-, अगर अंडे नहीं देंगे इसका मतलब क्या कि उनसे लार्वा नहीं निकलेंगे, लार्वे अगर नहीं निकले इसका मतलब क्या कि मस्किटोज की पॉपुलेशन इंक्रीज नहीं होगी। खैर, अब हम बात करते हैं कि इसकी metamorphosis इन फ्रॉग्स की। प्रॉपरली आज के सेशन में हमें फ्रॉग्स में metamorphosis कैसे होता है वो देखना है और सिल्क मॉथ में कैसे होता है वो देखना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं metamorphosis इन फ्रॉग्स की। The hatching of a fertilized egg of uh, frog produces a very immature young one called tadpole. Frog का जो fertilized egg है uh, उसकी जब हैचिंग होती है तो हम बोलते हैं कि क्या प्रोड्यूस होता है, एक बहुत ही इमेच्योर, यानी कि वो अभी ठीक से मैच्योर हुआ ही नहीं है, ठीक है ना, इमेच्योर यंग वन प्रोड्यूस होता है जिसको कि हम क्या बोलते हैं, टेडपोल बोलते हैं, जो कि फ्रॉग का लार्वा है। The tadpole or larva of a frog develops gradually and undergoes many drastic changes in appear in appearance before it forms an adult frog. और फिर इसके बाद में ये जो टेडपोल होता है, ये जो लार्वा होता है, ये बहुत ही ग्रेजुअली क्या करेगा, डेवलप करेगा। और इसमें हम बोलते हैं कि कई सारे ड्रास्टिक चेंजेस आते हैं और मतलब अपीयरेंस में, अपीयरेंस वाइज, और इसके बाद में मतलब बहुत सारे ड्रास्टिक चेंजेस आए और इसके बाद में उन चेंजेस के आने के बाद में ये एक एडल्ट फ्रॉग में ट्रांसफॉर्म होता है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि सपोज हमारे पास क्या है, एक ह्यूमन बेबी है, है ना। ह्यूमन बेबी में हम बोलते हैं कि जब वो पैदा होता है, एक न्यू बॉर्न बेबी, तो हमें उसके आसानी से दो आंखें दिखाई देती हैं, दो कान दिखाई देते हैं, नाक दिखाई देती है, लिप्स दिखाई देते हैं, हेड दिखाई देगा, है ना, एब्डोमेन दिखाई देगा, हाथ पांव दिखाई देंगे, फिंगर्स दिखाई देंगी। तो ये सब चीज़ें हमें दिखाई देती हैं। इन्हीं सब फीचर्स को देख करके हमें समझ में आता है कि ये एग्जैक्टली किसका बेबी है, है ना, ये एक ह्यूमन बेबी है। फिर इसके बाद में जब ऑब्वियसली बात है समय के साथ में ये जो बच्चा होगा ये भी ग्रो करेगा, डेवलप करेगा। तो समय के साथ में जब इसकी ग्रोथ होगी, है ना, तो इसके जो बॉडी पार्ट्स होंगे ना वो बड़े बड़े हो जाएंगे, भाई हड्डियां मजबूत होंगी, हड्डियां लंबी होंगी, है ना, हाथ लंबे हो जाएंगे, हो जाएंगे, पैर लंबे हो जाएंगे। लेकिन ये जो चेंजेस होते हैं ये कोई ड्रास्टिक चेंज नहीं हुआ, कि न्यूबॉर्न बेबी पहले कुछ अलग ही दिखता था कि उसको देख करके हमें समझ में आता ही नहीं था कि ये एक इंसान का बच्चा है, और जैसे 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 समय गुजरा, इसकी ग्रोथ हुई, इसकी डेवलपमेंट हुई, तो अचानक से हम बोलते हैं कि इसमें ह्यूमन बींग्स के जो है ना फीचर्स आने लगे, इसके हाथ पाँव डेवलप हो गए, इसके आंखें दिखाई देने लगी। ऐसा नहीं होता है। जब वो बच्चा पैदा होता है तो ऑलरेडी उसके पास वो सारे इंसानों वाले फीचर्स होते हैं, और जब ग्रोथ होगी, डेवलपमेंट होगी, तो यही सारे फीचर्स हम बोलते हैं कि और एनहेंस हो जाते हैं। बॉडी हम बोलते हैं कि ग्रो करेगी, हाइट हाइट लंबी हो जाएगी, है ना, बच्चा थोड़ा सा हेल्दी हो जाएगा। ये सारे चेंजेस हमको देखने को मिलते हैं, लेकिन ये चेंजेस ड्रास्टिक नहीं होते हैं। हम सभी को पता है कि ये जो चेंजेस होते हैं, पहली बात तो ये स्लोली होते हैं, धीरे धीरे होते हैं, और आपको कोई ड्रास्टिक चेंज देखने को नहीं मिलेगा कि अरे बाप रे ये वाला फीचर तो पहले था ही नहीं इसमें, लेकिन अब देखो जैसे जैसे इसकी ग्रोथ हो रही है इसके पैर बनने लगे। ऐसा नहीं होगा, ऑलरेडी उस बच्चे के पास पैर होंगे, ठीक है। तो देखो यहाँ पे फ्रॉग के metamorphosis को समझाया गया है। सबसे पहले तो हम शुरुआत करते हैं कहाँ से, तो अंडों के साथ, ठीक है। ये क्या है, फ्रॉग के एग्स हैं, और कैसे एग हैं, ये है फर्टिलाइज्ड एग, फर्टिलाइज्ड एग हैं ये, ठीक है। फिर इसके बाद में इन फर्टिलाइज्ड एग के अंदर क्या है भाई, डेवलपिंग एम्ब्रियो है। अब ये जो एम्ब्रियो है तो ये क्या हो रहा है, डेवलप हो रहा है। फिर इसके बाद में इन एम्ब्रियो से क्या निकल करके आ रहे हैं भाई, एग के अंदर जो एम्ब्रियो होगा वो डेवलप हो रहा होगा। वो कहाँ तक डेवलप हो चुका है, वो टेडपोल यानी कि लार्वल स्टेज तक डेवलप हो चुका है। जब टेडपोल आ चुका है अंडों के अंदर, अब क्या होगा, इन अंडों की हैचिंग होगी, ये अंडे टूटेंगे और टूटने के बाद अंदर जो टेडपोल है वो बाहर निकल करके आ जाएगा। सवाल ये है कि आखिर ये टेडपोल जाएगा कहाँ, तो हमारे जो एक्वेटिक प्लांट्स होते हैं यानी कि वो वाले पौधे जो कि पानी में पाए जाते हैं, उनके ऊपर जाकर के ये चिपक जाएगा, ठीक है। So tadpoles clinging to water plants यानी कि एक्वेटिक प्लांट्स के ऊपर जाकर के ये चिपक जाते हैं। फिर इसके बाद में अब माना कि ये एडल्ट फ्रॉग नहीं है, है ना, ये जो हमारा टेडपोल है ये एक एडल्ट फ्रॉग नहीं है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि ये जिंदा नहीं होगा, जिंदा तो ये भी है। अभी इसका अपीयरेंस फ्रॉग जैसे दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन ये तो अभी भी क्या है, जिंदा ही है। माना इमेच्योर फॉर्म है एनिमल का, लेकिन ये जिंदा है। तो जिंदा रहने के लिए हम बोलते हैं कि इसको सांस लेनी पड़ेगी। तो ये सांस कैसे लेगा, तो हम बोलते हैं कि हमारे जो फ्रॉग्स होते हैं ना, आ, इनके पास तो लंग्स होती है, जैसे हमारे पास लंग्स हैं वैसे ही हमारे मेंढकों के पास भी लंग्स होती हैं, और इन लंग्स के थ्रू ये रेस्पिरेशन करते हैं। ना सिर्फ लंग्स बल्कि ये तो अपनी स्किन के थ्रू, ये अपनी स्किन के थ्रू भी क्या करते हैं, रेस्पिरेशन करते हैं, यानी कि गैशियस एक्सचेंज करते हैं। देख, जब आप क्लास नाइन्थ में जाओगे ना तो वहाँ पे आप एनिमल किंगडम पढ़ोगे। एनिमल किंगडम में आप एम्फीबिया क्लास पढ़ोगे, जहाँ पे आपको ये फीचर मिलेगा कि हमारे जो फ्रॉग्स होते हैं उनकी जो स्किन है वो बहुत ही पतली होती है और हाईली वेस्कुलर होती है, यानी कि अच्छी खासी ब्लड सप्लाई होती है इनकी स्किन के पास। तो पतली होती है तो आसानी से जो गैसेज हैं वो स्किन के आर पार जो है चली जाती हैं। तो यहाँ पे हम बोलते हैं कि जो हमारे फ्रॉग्स हैं उनके पास लंग्स भी होती हैं रेस्पिरेशन के लिए, स्किन के थ्रू भी रेस्पिरेशन करते हैं जिसको हम क्यूटेनियस रेस्पिरेशन कहते हैं, और इनकी जो बकल कैविटी होती है, ठीक है, इनकी जो बकल कैविटी होती है उसके थ्रू भी ये क्या करते हैं, रेस्पिरेशन करते हैं। तो बकल कैविटी के थ्रू, स्किन के थ्रू और लंग्स के थ्रू इनका रेस्पिरेशन होता है। लेकिन अगर हम बात करेंगे अपने टेडपोल की, तो टेडपोल के बारे में हमने अभी अभी क्या सीखा है, लार्वे के बारे में क्या सीखा है कि ये इमेच्योर फॉर्म है एनिमल का। तो ऑब्वियस सी बात है ये इतना एडवांस तो नहीं होगा, इसके पास भी होंगे फीचर्स होंगे, लेकिन बहुत ही बेसिक फीचर्स होंगे। तो बेसिक फीचर्स का मतलब क्या है कि इनके पास प्रेजेंट होंगे क्या, एक्सटर्नल गिल्स। क्या प्रेजेंट होंगी, गिल्स प्रेजेंट होंगी, ठीक है ना। और इन गिल्स के थ्रू बेसिकली गिल्स क्या होती हैं, तो बेसिकली ये ना स्लिट्स होते हैं। जैसे कि आपके पास क्या है, ये एक टेडपोल है, तो इस टेडपोल के हम बोलते हैं बॉडी पे आप क्या करो, स्लिट बना दो, है ना, काट दो। तो वो हम बोलते हैं कि कुछ स्लिट मतलब कि आपने देखा होगा ना कि जैसे हमारे पास एक पेपर है, पेपर में हम क्या करें, एक पेपर कटर से आ, इसको हम क्या करें, फाड़ दें। तो यहाँ पे हमने क्या किया है, पेपर को पीसेस में डिवाइड नहीं किया है, हमने बस क्या करा है, उसमें एक छेद बनाया और उस छेद को हमने थोड़ा सा लंबा कर दिया, है ना, तो एक गैप आ गया। तो ऐसे गैप को हम क्या बोलते हैं, स्लिट बोलते हैं। तो हमारे जो मतलब फ्रॉक्स के जो लार्वे होते हैं, जो टेडपोल है, उनमें क्या प्रेजेंट होता है, गिल्स स्लिट्स प्रेजेंट होती हैं, और इन गिल स्लिट्स के थ्रू गैशियस एक्सचेंज ये करते हैं। यानी कि अभी तो ये पानी में है ना, तो पानी में जो डिजॉल्व ऑक्सीजन है, ये ऑक्सीजन हम बोलते हैं कि टेडपोल के अंदर कहाँ से जाएगी, इन गिल स्लिट्स के थ्रू ही जाएगी, और इनके अंदर जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो इन गिल स्लिट्स के बाहर ही के थ्रू ही बॉडी के बाहर आ जाएगी, ठीक है। फिर इसके बाद में देखो टेडपोल के पास जो उसकी पूंछ है वो लंबी होती जाती है। ये देखो टेडपोल की जो पूंछ है ये क्या हो रही है, कंटिन्यूसली डेवलप हो ही रही है। फिर धीरे धीरे हम बोलते हैं कि हाइंड लेग्स यानी कि जो पीछे वाले पाँव होते हैं वो यहाँ पे दिखना शुरू हो गए हैं। फिर इसके बाद में क्या हुआ, lives from food stored in the tail. अब आप बोलोगे कि मैम ये जो इसकी टेल है ये आखिर क्यों लंबी होती जा रही है, और ऐसी लंबी हुई कि जब एडल्ट फ्रॉग बना तो उसकी टेल हम बोलते हैं कि गायब हो गई। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि देखो ये जो इसकी टेल डेवलप हो रही है ना, ये कर क्या रहा है, उसमें अभी अपने लिए खाना स्टोर कर रहा है। तो जैसे जैसे हम बोलते हैं कि ये लार्वा ग्रो करेगा समय के साथ, ट्रांसफॉर्म होगा एक एडल्ट फॉर्म में, इसकी टेल में जो स्टोर्ड खाना होगा ना, उसी खाने को ये क्या करता जाएगा, यूज करता जाएगा। तो ऑब्वियस सी बात है जब टेल के अंदर जो खाना स्टोर्ड है वो धीरे धीरे खत्म होगा तो टेल का साइज अपने आप रिड्यूस हो जाएगा। फिर इसके बाद में अब देखो, अब धीरे से आगे वाले पैर यानी कि जो फ्रंट लेग्स हैं वो भी अपीयर हो गए। सबसे पहले तो पीछे वाले पैर आए थे, है ना, अभी तो ये मछली जैसा दिखाई दे रहा है टेडपोल। कोई इसको देखकर बोल नहीं सकता कि ये टेडपोल क्या होने वाला है, कुछ इस तरीके के एनिमल में यानी कि फ्रॉग में ट्रांसफॉर्म होने वाला है। मछली भी इससे बेटर दिखती है, क्यों? क्योंकि उसके पास तो फिन्स होते हैं ना, यहाँ तो फिन्स भी नहीं है। खैर तो टेल डेवलप हो गई, फिर इसके बाद में हम बोलते हैं कि जो हाइंड लिम्ब से पीछे वाले पैर वो भी डेवलप हो गए। टेल हम बोलते हैं कि अभी तक लंबी हो ही रही है। फिर जैसे जैसे ये आगे ग्रो करेगा तो टेल में जो खाना स्टोर होगा वो धीरे धीरे ये यूज़ करेगा, टेल का जो साइज़ है वो रिड्यूस होता जाएगा, छोटा होता जाएगा। फिर हम बोलते हैं कि आगे वाला, आगे वाले जो पैर हैं वो भी डेवलप हो जाएंगे। टेल देखो बिकम्स शॉर्टर। फिर इसके बाद में देखो यहाँ पे क्या बन गया है, अब फाइनली एक यंग फ्रॉग बन गया है, यानी कि मेंढक का एक बच्चा बन गया है। अब यही यंग फ्रॉग जो है फिर आगे जाकर के एक एडल्ट फ्रॉग में ट्रांसफॉर्म हो जाएगा। बाकायदा आपको इसकी आंखें दिखाई देंगी, बकल कैविटी दिखाई देंगे, दोनों आपको इसके पैर दिखाई देंगे, है ना, एब्डोमेन रीजन दिखाई देगा, ये सब चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। तो कोई भी इस लार्वे को देख करके, इस फॉर्म को देख करके नहीं बोल सकता था कि ये फॉर्म क्या होने वाला है, अल्टीमेटली जाकर के ट्रांसफॉर्म होने वाला है एक एडल्ट फ्रॉग में। क्यों? क्योंकि इसके जो अपीयरेंस है ना वो बिल्कुल भी एक एडल्ट फ्रॉग से मिलती जुलती नहीं है। एडल्ट फ्रॉग के पास बाकायदा हम बोलते हैं कि दो आ, पीछे वाले पैर होते हैं, दो आगे वाले पैर होते हैं, लेकिन अगर हम बात करेंगे टेडपोल की तो टेडपोल में तो ऐसा सच कुछ था ही नहीं। उसके पास तो क्या थी, एक लंबी सी टेल थी, और जैसे जैसे वो ग्रो कर रहा था उसकी जो टेल है वो लंबी होती जा रही थी। प्लस हम बोलते हैं कि हमारे जो मेंढक होते हैं उनके पास तो एक लंबी सी उनकी टंग भी होती है, जो कि क्या करती है, कीड़े मकोड़ों को पकड़ करके लेके आती है, जिसको हम प्रोट्रूसिबल टंग कहते हैं। तो ऐसी टंग तो हमारे जो टेडपोल है उसके पास था, थी ही नहीं। तो बेसिक फीचर्स का यहाँ पे डिफरेंस है कि टेडपोल में जो फीचर्स होने चाहिए थे एडल्ट फ्रॉग के वो नहीं थे। वो क्यों नहीं थे? क्योंकि जो डेवलपिंग एम्ब्रियो है ना वो डायरेक्टली यंग वन में कन्वर्ट नहीं हुआ, वो आया एक बीच वाली स्टेट में जिसको हम बोलते हैं क्या, लार्वा। और फिर इसके बाद में जब इस लार्वा की ग्रोथ हुई, डेवलपमेंट हुई, तब जाकर के इसके पास एडल्ट फ्रॉग वाले फीचर्स आए हैं। तब जाकर के हम बोलते हैं कि हमें देखने को मिला है क्या, एक नया फ्रॉग। वरना इसको देख करके तो कोई नहीं बोल सकता था कि ये आगे जाकर के फ्रॉग में ट्रांसफॉर्म होने वाला है। तो ये जो पूरी प्रोसेस है ना कि किस तरीके से फर्टिलाइज्ड एग के अंदर हम बोलते हैं कि एम्ब्रियो जो है वो डेवलप हो रहे थे, इन एम्ब्रियो से टेडपोल बाहर निकल करके आए हैं। ये टेडपोल धीरे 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 हम बोलते हैं कि आ, किस में ट्रांसफॉर्म हो गए हैं, एक एडल्ट फ्रॉग में ट्रांसफॉर्म हो गए हैं। इस पूरी प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, metamorphosis बोलते हैं। क्लियर है आप सभी को? चलो नेक्स्ट पॉइंट क्या है हमारे पास कि a tadpole and the adult frog look very different from one another. दिख रहा है हमको, है ना, कि टेडपोल अलग दिखता है और एक एडल्ट फ्रॉग अलग दिखता है। The body features which are present in an adult frog are not present in its immature form called tadpole. वो वाले बॉडी फीचर्स जो कि एक एडल्ट फ्रॉग के पास प्रेजेंट होते हैं, वो वाले फीचर्स आपको उसके लार्वा में यानी कि उसके टेडपोल में दिखाई नहीं देंगे।
Tadpole is adapted to live life in water only. मैंने आपको बताया था कि हमारे जो एम्फीबियंस होते हैं, एम्फी मतलब कि दो, है ना, तो हमारे जो एम्फीबियंस होते हैं, जैसे कि हमारे जो मेंढक होते हैं, वो डुअल लाइफ जीते हैं। क्यों जीते हैं? क्योंकि वो पानी पे भी रह, मतलब पानी के अंदर भी रह सकते हैं और वो लैंड पर भी रह सकते हैं। तो मैंने आपको बताया था कि अगर हम जाकर के मेंढकों से पूछेंगे कि ये अलग-अलग मतलब डुअल लाइफ जीने का क्या फ़ायदा है, या तो आप पूरे तरीके से पानी में ही रह लो या पूरे तरीके से जो है ना, लैंड पर ही रह लो। तो फिर मेंढक बोलते हैं कि हमें कोई दिक्कत नहीं है लैंड पर रहने पर, हमारे पास तो वो वाले फीचर्स आ गए हैं कि हम लैंड पर रह सकते हैं ना, हम टेरेस्ट्रियल एनिमल बन सकते हैं कम्प्लीटली। लेकिन क्या होता है ना कि जब रिप्रोडक्शन की प्रोसेस करनी होती है तो हमें उसके लिए क्या चाहिए होता है, पानी चाहिए होता है, क्योंकि पानी में ही जाकर के हमारे जो मेल गैमेट्स हैं वो स्विम करके कहाँ पहुँचते हैं, फीमेल गैमेट्स तक पहुँचते हैं, और तब जाकर के फर्टिलाइजेशन होता है और इस फर्टिलाइजेशन से नए फ्रॉग जो है ना वो डेवलप होते हैं, ग्रो करते हैं। तो क्योंकि हमें रिप्रोडक्शन के लिए क्या चाहिए है, पानी चाहिए है, इसीलिए हमको पानी में उतरना पड़ता है। अदरवाइज क्या है, हम तो रहे लैंड पर, क्योंकि हमारे पास तो बढ़िया लंग्स भी हैं, उन लंग्स के हम से हम क्या कर सकते हैं, रेस्पिरेशन कर सकते हैं, अपनी स्किन के थ्रू रेस्पिरेशन कर सकते हैं, अपनी बकल कैविटी के थ्रू कर सकते हैं रेस्पिरेशन। तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि जो टेडपोल होता है ना, ये लैंड पर नहीं रह सकता, ये सिर्फ और सिर्फ पानी में रहने के लिए ही क्या होता है, एडाप्टेड होता है। Tadpole has a long tail which helps it to swim easily in water. अब ऑब्वियस सी बात है, उसको खाना पीना भी तो खाना रहेगा ना टेडपोल को, तो इसके लिए कुछ उसके पास मूवमेंट के लिए कुछ होना चाहिए, क्योंकि उसको यहाँ वहाँ जाना है, उसको मूवमेंट परफॉर्म करना है। तो मूवमेंट के लिए हम बोलते हैं कि हाथ पाँव नहीं होते हैं, उसके पास एक टेल होती है जिसके थ्रू वो स्विम करता हुआ पानी में मूवमेंट परफॉर्म करता है और अपने खाने पीने को जो है वो कंज्यूम करता है। Tadpole breathes through, through the gills like fish. जैसे फिशेस के पास हमारी जो मछलियाँ होती हैं उनको तो हमेशा पानी में ही रहना होता है ना, तो उनके पास रेस्पिरेशन के लिए क्या होती हैं, गिल स्लिट्स होते हैं। जब हम बात करते हैं हमारे टेडपोल की, तो टेडपोल के लिए देखो हमने क्या बोला है कि ये सिर्फ और सिर्फ पानी में रहने के लिए ही एडाप्टेड होते हैं, इनके पास वो सारे फीचर्स नहीं आए हैं जो कि एक एडल्ट फ्रॉग के पास हैं। एडल्ट फ्रॉग के पास तो उनके लंग्स होते हैं, लेकिन टेडपोल के पास उनके अभी लंग्स नहीं आए हैं। लेकिन रेस्पिरेटरी गैसेस का एक्सचेंज तो करना पड़ेगा ना, गैसेस एक्सचेंज तो होना पड़ेगा। तो इसके लिए हम बोलते हैं कि जैसे फिशेस के पास गिल्स होती हैं वैसे ही उनके पास भी गिल स्लिट्स होते हैं। It eats only tiny water plants and small aquatic animals. छोटे छोटे जो टाइनी वाटर प्लांट्स होते हैं और जो एक्वेटिक Animals हैं ये उसी के ऊपर फीड करता है। कौन? Tadpole. The tadpole gradually transforms into an adult frog by losing many old features of its body and developing new body features in many stages. फिर इसके बाद में हम बोलते हैं कि जो टेडपोल है वो ग्रेजुअली यानी कि धीरे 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 हम बोलते हैं कि ट्रांसफॉर्म होता है एक एडल्ट फ्रॉग में। कैसे? तो अपने पुराने फीचर्स को, फीचर्स को पीछे छोड़ करके और नए बॉडी फीचर्स को डेवलप करके। जैसे कि उसके पास टेल होती है, उसके पास गिल स्लिट्स होती हैं, तो जब वो एडल्ट फ्रॉग में ट्रांसफॉर्म होगा, डेवलप होगा, तो उसको अपने गिल स्लिट्स और अपने जो टेल है वो पीछे छोड़ना पड़ेगा और नए नए बॉडी फीचर्स डेवलप करने पड़ेंगे, जैसे कि हाथ पाँव का डेवलपमेंट हो गया, है ना। An adult frog is adapted to live life in water as well as on the land. तो और एक एडल्ट फ्रॉग जो होगा वो पानी में भी रह सकता है, लैंड में भी रह सकता है। The adult frog develops webbed feet which help it to swim in water and also to hop on land. It has no tail. Adult frog के पास कोई भी पूंछ नहीं होती है और इसके जो बेसिकली uh, फीट जो होते हैं वो कैसे होते हैं, वेब्ड होते हैं। जैसे हमारे अगर डिजिट्स की बात करें, फिंगर्स की बात करें, तो ये इनमें वेब्ड नहीं होते हैं ना, कोई भी आपको जाले नज़र नहीं आते हैं। लेकिन जब हम बात करते हैं मेंढकों के फीट की, तो उनके जो डिजिट्स होते हैं फीट में, उनके बीच में क्या होता है, कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, कुछ ऐसा। तो इसको हम बोलते हैं वेब्ड डिजिट्स। तो ये एक डिजिट हो गया, यानी कि डिजिट मतलब क्या, एक फिंगर समझ लो कि ये क्या है, मेंढक का एक पैर है या उसका एक हाथ है। तो एक हाथ की क्या है, ये वाली उंगली है, ये दूसरी वाली उंगली है, ये तीसरी वाली उंगली है और ये फोर्थ वाली उंगली है। तो ये दोनों देखो, दोनों ही मतलब सभी के सभी जो उंगलियां हैं उनके बीच में क्या होती है, एक बहुत ही फाइन मेम्ब्रेन होती है जो कि उन सभी फिंगर्स को क्या करती है, एक साथ हम बोलते हैं कि बांध के रखती है। तो ऐसे स्ट्रक्चर को हम क्या बोलते हैं, वेब्ड फीट बोलते हैं, कि एक क्या लगा हुआ है, जाला बना हुआ है, ठीक है। तो I hope इतना सभी को समझ में आएगा। देखो यहाँ पे इमेज में भी आपको दिखाई दे रहा है कि ये जो कछुआ आ, मतलब ये जो मेंढक है, मेंढक के ये जो पैर है, आगे वाले पैर हैं, इसकी आ, एक डिजिट ये है, दूसरी ये है, तीसरी ये है। और देखो दोनों ही डिजिट्स के बीच में, दोनों ही डिजिट्स के बीच में देखो आपको यहाँ पे एक पतली सी मेम्ब्रेन दिखाई देगी। ये मेम्ब्रेन क्या कर रही है, डिजिट्स को एक साथ रख रही है, एक जाल जैसा you know appearance दे रही है, इसलिए इसको हम बोलते हैं क्या, वेब्ड फीट। तो जो एडल्ट फ्रॉग है वो डेवलप होता है, मतलब वो डेवलप करता है क्या, webbed feet which helps it to swim in water. ये वेब्ड फीट जो हैं वो पानी में तैरने में हेल्पफुल होते हैं, प्लस उनको लैंड पे कर, क्या करवाते हैं, हॉपिंग भी करवा सकते हैं। फिर इसके बाद में the adult frog has lungs for breathing in air on land, it has no gills. और जो एडल्ट फ्रॉग है उसके पास लंग्स आ जाते हैं जिसके थ्रू वो लैंड पर सांस लेता है, रेस्पिरेटरी गैसेस का एक्सचेंज होता है, लेकिन उसके पास गिल्स नहीं होते। तो जब एक टेडपोल एडल्ट फ्रॉग में जाएगा ना, तो सबसे पहले तो उसको अपने गिल्स हटाने पड़ेंगे। गिल्स तभी हट सकते हैं जब उसके पास लंग्स आएंगे। तो इसीलिए यहाँ पे बोला गया है कि नए बॉडी फीचर्स डेवलप होने चाहिए और पुराने वाले पीछे छूटने चाहिए। The adult frog can also breathe through its skin, through its thin and moist skin, ठीक है। तो वो अपनी पतली और मॉइस्ट स्किन के थ्रू भी क्या कर सकता है, रेस्पायर कर सकता है। The frog is a long and forked tail, sorry tongue which can be flicked out to catch insects as food. तो हमारे जो एडल्ट फ्रॉग्स होते हैं वो तो पानी मतलब वो तो लैंड पर रहता है ना, तो लैंड पर रहने के लिए उनको खाना पीना भी तो खाना पड़ेगा ना, तो उनका खाना क्या होता है मेंढकों का? कीड़े मकोड़े। तो जैसे कि हवा में कीड़ा उड़ रहा है तो हमारा मेंढक क्या करेगा, मेंढक हम बोलते हैं कि अपनी टंग को ऐसे बाहर की तरफ फेंकता है, ठीक है, बाहर की तरफ फेंकता है और फिर इसके बाद में अपनी जीभ से, अपनी टंग से उस इंसेक्ट को पकड़ता है और फिर इसके बाद में उसको अंदर ले लेता है, कुछ इस तरीके से। The eyes in the frog move to the top of the head so that the frog can see above the surface of water. Basically हम बोलते हैं कि मेंढक की जो आंख होती है वो ऊपर की तरफ खुल सकती है ताकि जो मेंढक है ना वो ऊपर देख सके। In this way, by shedding old body features and developing new body features, a tadpole changes into a frog. और कुछ इसी तरीके से एक टेडपोल जो है एक फ्रॉग में चेंज होता है, कन्वर्ट होता है। I hope इतना सभी को अभी तक समझ में आ रहा होगा। This change is called metamorphosis और इसी चेंज को हम क्या बोलते हैं, metamorphosis बोलते हैं। Metamorphosis changes the aquatic tadpole, water living tadpole into an amphibian frog which can live in water as well as on land. तो metamorphosis ही क्या करता है, एक एक्वेटिक टेडपोल को जो कि पानी में रहता है उसको वो चेंज कर देता है किसमें, एक एम्फीबियन फ्रॉग में जो कि पानी और लैंड दोनों पर ही रह सकता है। I hope इतना सभी को समझ में आया होगा। तो जब हमने metamorphosis ऑफ फ्रॉग पढ़ ही लिया है तो अब हम metamorphosis इन सिल्क मॉथ भी देख लेते हैं कि कैसे होता है। तो सिल्क मॉथ है क्या, बेसिकली एक इंसेक्ट है। बटरफ्लाई देखो कुछ इस तरीके का दिखाई देता है, बटरफ्लाई जैसा, ठीक है, which undergoes metamorphosis during its life cycle. और जब हम सबको पता है ना कि हर एक ऑर्गेनिज्म की क्या होती है, एक स्पेसिफिक लाइफ स्पैन होती है, तो यहाँ पे यही बोला जा रहा है कि जो सिल्क मॉथ है वो अपनी लाइफ स्पैन या लाइफ साइकिल के दौरान metamorphosis उसमें होता है। The silk moth passes through the larva and the pupa stages during its development after hatching from the egg and forms an adult silk moth. क्या बोला जा रहा है कि जो सिल्क मॉथ है वो सबसे पहले तो हम बोलते हैं कि अपनी लार्वा स्टेज में जाएगा, फिर इसके बाद में अपनी प्यूपा स्टेज में जाएगा और प्यूपा स्टेज के बाद में हम बोलते हैं कि एक एडल्ट सिल्क मॉथ में डेवलप होता है after hatching from the egg. मतलब कि एग से, एग के अंदर जो भी डेवलपिंग एम्ब्रियो था, ठीक है, वो हम बोलते हैं कि लार्वा में डेवलप हो गया। अभी अभी मैंने आपको बताया था कि सिल्क मॉथ का जो लार्वा है उसको हम क्या बोलते हैं, कैटरपिलर बोलते हैं। तो सपोज जो एक एडल्ट सिल्क मॉथ है उसने अंडे दे दिए, फर्टिलाइज्ड एग, और इन फर्टिलाइज्ड एग के अंदर जो डेवलपिंग एम्ब्रियो है वो डेवलप हो रहा है। कहाँ तक डेवलप हुआ, तो कैटरपिलर यानी कि लार्वल स्टेज तक डेवलप हुआ। अब ये जो कैटरपिलर होगा वो एग को तोड़ करके क्या होगा, बाहर निकल के आएगा। और ये जो कैटरपिलर लार्वा है ये सबसे पहले जाएगा कहाँ, अपनी प्यूपा स्टेज में, और फिर प्यूपा स्टेज से हम बोलते हैं कि एक एडल्ट सिल्क मॉथ में ये ट्रांसफॉर्म होगा, डेवलप होगा। The various stages in the development of a silk moth can be represented as follow. अब हम थोड़ा सीखने की कोशिश करते हैं कि किस तरीके से एग्जैक्टली metamorphosis होता है कहाँ, सिल्क मॉथ में।
तो यहाँ हम बोलते हैं कि शुरुआत कहाँ से हुई है, तो पत्ती है, पत्ती के ऊपर क्या करा है, इस सिल्क मॉथ ने अपने, अ, अंडे दे दिए हैं, फर्टिलाइज हो गए हैं, इनके अंदर एम्ब्रियो डेवलप हो रहा है। अब एम्ब्रियो हम बोलते हैं कि कहाँ तक डेवलप हो गया है, तो बेसिकली लार्वल स्टेज तक आ चुका है, यानी कि कैटरपिलर में ये डेवलप हो चुका है। अब क्या होगा, अंडों की हैचिंग होगी, हैचिंग के बाद में हम बोलते हैं कि जो कैटरपिलर है वो बाहर निकल करके आ जाएगा। अब ये जो कैटरपिलर होगा ना, इसको अब देखो, इसको और इसको देखने पर क्या आपको लग रहा है कि ये किसका बच्चा हो सकता है? ये तो, अ, अर्थवॉर्म जैसा दिखाई दे रहा है। बारिश के मौसम में जो नहीं, अ, मिलीपीड्स और सेंटीपीड्स निकल करके आ जाते हैं मिट्टी से, ये कुछ इस तरीके का दिख रहा है। लेकिन असली में ये तो एक, अ, you know butterfly जैसा एक इंसेक्ट सिल्क मॉथ, उसका बेबी है ये। तो आगे जाकर के हम बोलते हैं कि ये इसमें ट्रांसफॉर्म होने वाला है। कैसे ट्रांसफॉर्म होगा हम वो देखते हैं। कैटरपिलर आ गया है ना, अब इसके बाद में ये क्या करेगा, इसको क्योंकि और अभी ग्रो करना है, डेवलप करना है, अभी ये एडल्ट में कन्वर्ट नहीं हुआ है, है ना, ये इमेच्योर है, सीधी सी बात है। ये कैसा है, ये इमेच्योर है। तो मैच्योरिटी अटेन करने के लिए क्या करेगा, अपने आप को सबसे पहले तो ये एक कोकून के अंदर या एक कवरिंग के अंदर, अ, कवर कर लेगा और एंक्लोज कर लेगा, और उसी कवरिंग को हम क्या बोलते हैं, कोकून बोलते हैं। तो जैसे कि मैंने आपको प्रीवियस चैप्टर में भी बताया था, सिंथेटिक फाइबर्स और प्लास्टिक्स वाले चैप्टर में, कि किस तरीके से कोकून से हम सिल्क फाइबर्स को ऑब्टेन करते हैं। बेसिकली होता क्या है कि ये जो कैटरपिलर लार्वा होता है ना, ये अपना थूक निकाल करके, अपना सलाइवा निकाल करके अपने चारों तरफ क्या करता है, एक अ, कवर, कवर हम बोलते हैं कि प्रोड्यूस कर लेता है, और इसी कवर को हम बोलते हैं क्या, कोकून। तो अगर सिल्क बनाना है तो हम क्या करते हैं, बेसिकली, अ, बहुत सारे जब कोकून्स इकट्ठा हो जाते हैं, इन कोकून्स को हम बॉईल करते हैं। बॉईल करने से क्या होता है, अंदर जो लार्वा है ना, जो कैटरपिलर है, ये मर जाता है, है ना। और इसके बाद में जब ये मर जाएगा, फिर इसके बाद में जो कोकून है उनसे एक एक करके धीरे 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 जो सिल्क फाइबर्स हैं वो उससे निकाले जाएँगे। तो कुछ इस तरीके से जो सिल्क मॉथ है वो हमें क्या करता है, सिल्क प्रोवाइड करता है, सिल्क फाइबर्स प्रोवाइड करता है। तो अब हुआ क्या कि ये जो इमेच्योर कैटरपिलर है ना, ये अपने अराउंड कोकून का फॉर्मेशन कर लेगा, और इसी कोकून के अंदर ये जो कैटरपिलर है ये सबसे पहले, मतलब कैटरपिलर तो क्या है, लार्वल स्टेज है ना, ये तो लार्वा है। फिर इसके बाद में इसी कोकून के अंदर क्या आएगी, एक प्यूपा स्टेज आएगी। क्या आएगी, एक प्यूपा स्टेज आएगी। और फिर इसके बाद में जब ये प्यूपा एक एडल्ट सिल्क मॉथ में कन्वर्ट हो जाएगा, उसके बाद में हम बोलते हैं कि वो क्या करेगा, बाहर निकल करके आ जाएगा अपने कोकून से, ठीक है। और कोकून से जब बाहर निकलेगा तो आपके सामने क्या आ जाएगा, एक एडल्ट सिल्क मॉथ आ जाएगा। तो कुछ इस तरीके से सिल्क मॉथ में metamorphosis की प्रोसेस होती है।
कि इसने क्या करा है, एक एडल्ट सिल्क मॉथ ने अंडे दिए हैं, फर्टिलाइज्ड एग दिए हैं। इन फर्टिलाइज्ड एग के अंदर जो डेवलपिंग एम्ब्रियो होगा, सबसे पहले तो वो आ, किसमें कन्वर्ट होगा, लार्वा में, यानी कि कैटरपिलर में। फिर ये जो कैटरपिलर लार्वा होगा ये अंडों से बाहर निकल करके आएगा और अपने अराउंड जो है एक हार्ड कवर बना लेगा जिसको हम कहते हैं कोकून। इस कोकून के अंदर हम बोलते हैं कि प्यूपा वाली स्टेज भी आ जाती है। फिर इसके बाद में ये प्यूपा स्टेज से कहाँ ट्रांसफॉर्म होगा, एक एडल्ट सिल्क मॉथ में ट्रांसफॉर्म होगा। तो बेसिकली होगा क्या कि ये जो कोकून है ना, इसको तोड़ करके जो सिल्क मॉथ है वो बाहर निकल आएगा और जब वो बाहर निकलेगा तो वो कुछ ऐसा दिखाई देगा, यानी कि एडल्ट सिल्क मॉथ जैसा दिखाई देगा। ठीक है, तो यहाँ पे भी हम बोलते हैं कि बीच की आपको एक ट्रांजिशन स्टेट दिखाई दी होगी कि डायरेक्टली जो डेवलपिंग एम्ब्रियो है वो सिल्क मॉथ में नहीं कन्वर्ट हो गया, ट्रांसफॉर्म हो गया। वो गया था सबसे पहले अपनी लार्वल स्टेज में, ठीक है, इसके बाद में वो अपनी प्यूपा स्टेज में आया और फिर जाकर के वो एक सिल्क मॉथ में कन्वर्ट हुआ है। अब सवाल यह आएगा आपके मन में कि मैम जब सिल्क बनाते हैं तो कोकून को बॉयल करने की ज़रूरत क्या पड़ती है, क्यों उसके अंदर का कैटरपिलर जो है वो मारना पड़ता है? अगर हम कैटरपिलर लार्वा को मारेंगे नहीं तो क्या होगा, वो ग्रो कर जाएगा, ग्रो करने के बाद में वो कोकून से बाहर निकलेगा। तो जब वो कोकून से बाहर निकलेगा ना तो कोकून को तोड़ के बाहर निकलेगा। तो जब कोकून टूटता है ना तो जो सिल्क फाइबर्स है ना वो भी ऑब्वियस ही बात है, जो पूरा का पूरा जो कोकून है वो किसका बना है, सिल्क फाइबर्स का ही बना हुआ है। तो अगर उसने वो तोड़ के बाहर निकल आया तो कोकून बीच में से टूट जाएगा, और अगर वो टूटा इसका मतलब क्या कि सिल्क फाइबर्स भी क्या हो जाएंगे, टूट जाएंगे, और सिल्क फाइबर्स की जो लेंथ है वो छोटी हो जाएगी। तो ऐसी छोटी लेंथ वाले जो सिल्क फाइबर्स होते हैं वो किसी काम के नहीं होते हैं। जो सिल्क फाइबर्स हैं वो जितने लंबे हो उतना बढ़िया होता है। तो इसीलिए कोकून से सिल्क फाइबर को ऑब्टेन करने के लिए अंदर जो लार्वा है कैटरपिलर उसको मारना पड़ता है, अदरवाइज वो बाहर आ जाएगा, और अगर बाहर आ गया तो सिल्क फाइबर्स मतलब जो कोकून है वो टूटेगा, जिसके कारण जो सिल्क फाइबर्स है उनकी जो लेंथ है वो छोटी हो जाएगी। तो वो चीज़ फेवरेबल नहीं है। तो यहाँ पे आपको दिखाया जा रहा है कि ये एग है, मतलब कि सिल्क मॉथ का जो एग है उसमें हैचिंग हुई, कैटरपिलर आया। कैटरपिलर हम बोलते हैं कि metamorphosis होता है उसका किसमें, प्यूपा में, और जो प्यूपल स्टेज है सिल्क मॉथ की उसको हम क्या बोलते हैं, क्राइसेलिस कहते हैं। फिर इसके बाद में फिर से metamorphosis होगा और तब जाकर के क्या मिलेगा, सिल्क मॉथ मिलेगा, एडल्ट सिल्क मॉथ मिलेगा। आई बात आपको समझ में? चलो नेक्स्ट क्या है, The caterpillar larva and the pupa stages in the development look very different from the adult silk moth. ठीक है, जो कैटरपिलर यानी कि जो लार्वल स्टेज है और जो प्यूपा स्टेज है वो जब डेवलपमेंट हो रहा होता है तो काफ़ी एक दूसरे से अलग-अलग दिखाई देते हैं। एक दूसरे से तो अलग होंगे ही, साथ ही साथ जो एडल्ट सिल्क मॉथ है उससे भी अलग दिखाई देते हैं। So there have been drastic change in appearance during the transformation of caterpillar into adult silk moth. तो ऑब्वियसली बात है जब ये ट्रांसफॉर्मेशन चल रहा होगा तो बहुत सारे ड्रास्टिक चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे। अब देखो ना, जो कैटरपिलर था उसके पास तो हम बोलते हैं कि पंख ही नहीं थे, और यहाँ पे हम बोल रहे हैं कि जो सिल्क मॉथ है वो तो एक इंसेक्ट है, बटरफ्लाई जैसा, यानी कि उसके पास विंग्स होंगे, उसके पंख होंगे, लेकिन कैटरपिलर के पास तो पंख ही नहीं। इसका मतलब क्या कि जब ये ट्रांसफॉर्म होगा, इसकी जब metamorphosis होगी किसमें, एक एडल्ट सिल्क मॉथ में, तो इसमें विंग्स जैसे फीचर्स भी डेवलप होंगे। Thus, the change from caterpillar to a silk moth is an example of metamorphosis. तो हम बोलते हैं कि जो चेंज हो रहा है कैटरपिलर से कहाँ सिल्क मॉथ में, ये क्या है, एक एग्जाम्पल है metamorphosis का। I hope इतना सभी को समझ में आया होगा। तो ये देखो, ये कोकून है, ये जो कैटरपिलर है ना, ये अपने आसपास कुछ इस तरीके का कॉटनी ग्रोथ, अ, बेसिकली फॉर्म कर लेता है, है ना। और दिखने में ऐसा लगता है कि ये कॉटन का है, जबकि ये किसका है, ये सिल्क फाइबर्स का बना हुआ है। अपने ही सलाइवा को निकाल निकाल के निकाल निकाल के अपने अराउंड एक हार्ड कवर या शेल बना लेता है, जिसको हम कोकून कहते हैं। We human beings also observe changes in our body appearance as we grow, but these changes are not drastic changes. जब हम बड़े होते हैं तो हमारी बॉडी में भी कई तरह के चेंजेस आते हैं अपीयरेंस वाइज, लेकिन ये सभी चेंजेस जो है ना वो ड्रास्टिक चेंजेस नहीं होते हैं कि ऐसा नहीं है कि अरे जब ये पैदा हुआ था तब इसकी एक आँख नहीं थी, लेकिन जब ये बड़ा हो रहा है तो इसकी आँख क्या हो रही है, वो डेवलप हो रही है। जब ये पैदा हुआ था तो नाक नहीं थी, लेकिन जैसे जैसे ये बड़ा हो रहा है इसकी नाक डेवलप हो रही है। ऐसा नहीं, एक फुली डेवलप्ड बेबी जो है ना बाहर निकल करके आएगा। In human beings, the body parts in adults are similar to those which are present in the babies from the time of birth. क्या बोला जा रहा है कि ह्यूमन बीइंग्स में एडल्ट्स में जो बॉडी पार्ट्स होते हैं वो सिमिलर होते हैं। किससे सिमिलर होते हैं? uh, उन बॉडी पार्ट्स से जो कि बेबीज में प्रेजेंट होते हैं जन्म के समय, at the time of the birth. So human beings do not undergo metamorphosis. इसका मतलब क्या कि हमारी बॉडी की ग्रोथ होती है, डेवलपमेंट होती है, हमारी बॉडी में metamorphosis नहीं होता है। The common animals such as cats, dogs, hens, tiger, lion, deer, horse, cow, etcetera also do not undergo metamorphosis during their life cycle. और हम बोलते हैं कि कुछ कॉमन Animals हमारे, अ, डॉग्स, कैट्स, हैंड, टाइगर वगैरह, इन सब में भी metamorphosis नहीं होता है। डायरेक्टली जो डेवलपिंग एम्ब्रियो है वो हम बोलते हैं कि यंग वन में डेवलप हो जाता है। ठीक है, द कॉमन Animals, अच्छा ये वाली लाइन तो यहाँ पे रिपीट हो गई है। तो आज के सेशन के लिए बस इतना ही। तो आज हमने ये चीज़ समझी है कि जैसे कि हमारे, हम सभी Animals को दो कैटेगरीज में डिव-, अ, डिवाइड करते हैं कि एम्ब्रियो का जो डेवलपमेंट है वो एग्जैक्टली कहाँ हो रहा है। अगर मदर बॉडी के अंदर हो रहा है तो उन्हें हम कहते हैं विविपेरस Animals. अगर हम बोलते हैं कि डेवलपिंग एम्ब्रियो का मतलब जो एम्ब्रियो है वो उसका डेवलपमेंट कहाँ हो रहा है, बॉडी के बाहर हो रहा है, अंडों में हो रहा है, इसका मतलब क्या, उन्हें हम बोलेंगे क्या, ओविपेरस Animals. ठीक है, तो अंडे देने वाले Animals को हम बोलते हैं ओविपेरस Animals. वैसे ही सीधे के सीधे अ, यंग वन को जन्म देने वाले Animals को हम बोलते हैं विविपेरस Animals. ये पूरी कहानी हमने अपने प्रीवियस सेशन में पढ़ी थी और आज के सेशन में हमने ये बात करी है कि किस तरीके से, अ, कुछ Animals हमारे होते हैं जो कि डायरेक्टली जिनके जो एम्ब्रियो हैं वो एक एडल्ट एनिमल में ट्रांसफॉर्म नहीं होते हैं, एक बीच की ट्रांजिशन स्टेट आती है जिसको हम बोलते हैं क्या, लार्वल स्टेज। तो लार्वा जो है ना हमारे कुछ Animals का बनता है। खास बात यह है कि ये जो लार्वल स्टेज है, ये जो लार्वा बना है, ये अपने एडल्ट फॉर्म से काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट होता है अपीयरेंस में। बेसिकली लार्वा क्या है, एनिमल का एक इमेच्योर फॉर्म होता है। तो अभी इसमें मेच्योरिटी आई नहीं है, है ना, अभी इसके पास बहुत ही बेसिक फीचर्स होते हैं और इसमें हम बोलते हैं कि धीरे धीरे ग्रोथ होती है, डेवलपमेंट होती है, बहुत सारे ड्रास्टिक चेंजेस आते हैं और इसके बाद में ये जो लार्वा है ये एक एडल्ट एनिमल में ट्रांसफॉर्म हो जाता है। तो ये जो ट्रांसफॉर्मेशन की प्रोसेस है एडल्ट लार्वा की इनटू सॉरी एक इमेच्योर लार्वा की इनटू एडल्ट एनिमल, इसी ट्रांसफॉर्मेशन की प्रोसेस को हम बोलते हैं क्या, metamorphosis. तो कई सारे ड्रास्टिक चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे। जो लार्वा है जब एक एडल्ट एनिमल में ट्रांसफॉर्म होता है तो बहुत सारे उसके जो ओल्ड बॉडी फीचर्स हैं उसको पीछे छोड़ने पड़ते हैं और नए बॉडी फीचर्स को डेवलप करना पड़ता है, तब जाकर के वो एक एडल्ट एनिमल में ट्रांसफॉर्म होता है। तो आज के सेशन के लिए बस इतना ही। फ्रॉक्स के ऊपर हमने बात करी है, सिल्क मॉथ के ऊपर हमने बात करी है। अब हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट सेशन में और नेक्स्ट सेशन में हम अपने इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक डिस्कस करेंगे। लेकिन तब तक आप क्या करेंगे, आप जाएंगे गूगल पर, वहाँ पे टाइप करेंगे Magnet Brains डॉट कॉम, उसको क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने आ जाएगा क्या, Magnet Brains की ऑफिशियल वेबसाइट। उसको जाकर के ओपन करिएगा। जैसे ही ओपन करेंगे तो आपके सामने ये, ये वाला पेज आएगा, the Magnet Brains education platform. इस पेज को जब आप और फर्दर स्क्रॉल करोगे तो आपके सामने ऑप्शन आएगा एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज का, जहाँ पे आपको क्लास ट्वेल्थ से लेकर के क्लास फर्स्ट तक के सभी कोर्सेज होंगे Available. अब सपोज आपको क्या करना है, class 8 की Science देखनी है तो आप जाकर के यहाँ पे क्लिक करोगे। जैसे ही क्लिक करोगे आपके सामने खुल जाएगा class 8 science video tutorial by Vibhuti Khare. अब अभी तक हमने जितने भी चैप्टर्स कर लिए हैं या जो हम कर रहे हैं उन सभी चैप्टर्स के सभी लेक्चर्स यहाँ पे आपको होंगे Available. सपोज आपको चैप्टर 1 देखना है, क्रॉप प्रोडक्शन एंड मैनेजमेंट, यहाँ पे उसके कितने चैप्टर्स हैं, मतलब यहाँ पे इसके कितने लेक्चर्स हैं, 14 लेक्चर्स हैं। आपको ये चैप्टर शुरुआत से देखना है तो जैसे आप इसको क्लिक करोगे आपके सामने इस चैप्टर का जो फर्स्ट सेशन है हमारा इंट्रोडक्शन वाला वो शुरू हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से आप इस चैप्टर के सभी लेक्चर्स देख सकते हो, ना सिर्फ इस चैप्टर के बल्कि सभी चैप्टर्स के। तो यूट्यूब पे आपको जो दिक्कत आती है कि मैम प्लेलिस्ट नहीं मिल रही है या मिल भी रही है तो, अ, जो सीक्वेंस है वीडियोस का वो ऊपर नीचे है, तो हमको कंफ्यूजन हो रही है कि हमें किसके बाद में क्या पढ़ना है। तो एज सच कोई भी कंफ्यूजन आपको यहाँ नहीं होती है, क्योंकि यहाँ पे जितने भी लेक्चर्स हैं ना वो एकदम प्रॉपरली सीक्वेंस में यहाँ पे आपको अरेंज्ड मिलते हैं। प्लस यहाँ पे आपको सभी टॉपिक्स के होते हैं नोट्स भी available. So do visit our official website, यही वाली Magnet Brains dot com. Till then keep learning with Magnet Brains. Thank you for watching.